जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस लेक्चर के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं कि किस तरीके से ट्रेनिंग और testing data दोनों मैटर करते हैं जब आप कोई भी Machine Learning का एल्गोरिथम जो है उस पर काम कर रहे होते हैं। और हमारे लिए जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो होती है testing data का रिज़ल्ट। इस कॉन्सेप्ट को समझाने के लिए आपको मैं ये वाला लेक्चर जो है डिलीवर करता हूँ और अपनी स्क्रीन आपके साथ शेयर करता हूँ। यहाँ पे अगर आप गौर करें, हमारे पास कुछ इस तरीके से, से फॉर एग्ज़ाम्पल ये हमारे पास एक डेटा सेट है। अगर डेटा सेट मैं यहाँ पे आपको दिखाऊँ तो से फॉर एग्जांपल ये हमारे पास एक डेटा पॉइंट है, ये दूसरा डेटा है, ये तीसरा डेटा है, ये चौथा है और ये पांच। ये पांच डेटा पॉइंट्स हैं हमारे पास, ठीक है। और इन पांच के पांच डेटा पॉइंट्स को हम एक लाइन के साथ शो करते हैं। से फॉर एग्जांपल जब हम Machine Learning की लाइन इसके ऊपर फिट करते हैं then we can actually show them by using this blue line. और अगर आप गौर करें तो ब्लू लाइन का मतलब ये है कि जो हमारे पास एक प्रॉपर डेटा सेट है which is these green points, ये कोई एक्स एक्सिस के ऊपर कोई चीज़ होगी और वाई एक्सिस के ऊपर कोई चीज़ होगी जिसकी बेस पे ये मिल के बना है। से फॉर एग्जांपल जो एक्स एक्सिस के ऊपर जो कॉन्सेप्ट हम स्टडी कर रहे हैं वो है जनाब आपका प्रोटीन शेक। प्रोटीन शेक, आपने कोई एक प्रोटीन शेक पिया है, उस प्रोटीन शेक को पीने के बाद आपकी स्पीड में यानी कि दौड़ में क्या फ़र्क पड़ा, ठीक है। से फॉर एग्जांपल यहाँ पे ये वाले जो पर्सन हैं इन्होंने इतना प्रोटीन शेक पिया और इनकी दौड़ जो है वो इतनी तेज़ हुई। फिर एक और ने इतना ही पिया लेकिन उसकी दौड़ में कोई इतना खासा फ़र्क नहीं आया। फिर एक ये साहिब हैं, इन्होंने इतना ज़्यादा प्रोटीन शेक पिया और इनकी दौड़ में ये फ़र्क पड़ा। फिर ये हाँ यहाँ पे ये साहिब हैं, इन्होंने जो प्रोटीन शेक पिया तो इनकी दौड़ में जो फ़र्क आया, I can actually redraw this line, इन्होंने ये वाला प्रोटीन शेक पिया और इनकी दौड़ में यहाँ पे फ़र्क आया एंड सो ऑन। ये वाला हमारे पास इस तरीके से डेटा पॉइंट आ गया। सो, लोगों के प्रोटीन शेक पीने के ऊपर हमारे पास उनकी जो स्पीड है दौड़ने की वो कितनी चेंज होती है, हमने उसको डेटा को यहाँ पे प्रिंट किया। तो ये हमारा training data था, ग्रीन पॉइंट्स जो हैं, तो अगर मैं ग्रीन पॉइंट्स को यहाँ पे लिखूँ, these are our training data, ठीक हो गया। फिर इसी तरीके से हम हमारे पास एक ब्लू लाइन आ गई। ब्लू लाइन को हम कहते हैं हमारा मॉडल जो हमने ट्रेन किया है using linear regression, simple linear regression. और इसी तरीके से जो हमारे पास अब ब्लू लाइन की बेस पे जब हमारे पास ब्लू लाइन आ जाती है, हम कहते हैं हमारे पास एक अननोन बंदा है, वो कहता है कि यार अगर मैं इतना प्रोटीन शेक पीता हूँ तो मेरे पास कितनी स्पीड आएगी। So based on this line you can draw the prediction, जो हम कल से करते आए हैं।
ये वाली प्रेडिक्शन ड्रॉ की तो आप कह सकते हैं कि आपकी स्पीड इस पॉइंट पे जितनी होगी वो आपकी होगी। सो, अगर हम इन पॉइंट्स को नंबर भी दे दें, यानी कि एक दो तीन चार पाँच और यहाँ पे एक दो तीन, तो अगर आप इतना यानी कि 1.5 यानी कि यहाँ पे जो डोज आ रही है इतनी प्रोटीन शेक की पीते हैं तो आपकी स्पीड इतनी हो जाएगी, ठीक है। इस चीज़ को हम बोलते हैं Machine Learning मॉडल के बेस पे प्रेडिक्ट करना, यानी कि सिंपल लीनियर रिग्रेशन के बेस पे। अब अगर आप सोचें इस ब्लू लाइन की बजाय अगर ब्लू लाइन को देखा जाए हमारे पास, तो हमने जब उसकी प्रेडिक्शन की थी तो हमारे पास ओरिजिनल वैल्यू ग्रीन की ये है, लेकिन मॉडल हमें बता रहा है कि ग्रीन की वैल्यू अगर ये होगी तो आपकी स्पीड इतनी होनी चाहिए बजाय इसके कि इतनी हो। इसी फ़र्क को हम कंसीडर अगर करें तो ये अगर लाइनों को हम इस तरीके से साइडों पे जमा करते जाएं, इस ग्रीन की इतनी है, इसकी जो वैल्यू है वो इतनी है, इनको अगर हम ऐसे लिखते जाएं तो हमारे पास मीन स्क्वायर्ड एरर या डिफरेंट किस्म के जो हमारे पास मैट्रिक्स हैं वो आ जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे इतना डिफरेंस है इन दोनों का, इन दोनों का इतना डिफरेंस है, इन दोनों का इतना डिफरेंस है, ठीक है। अगर आप गौर करें जब हमने स्ट्रेट लाइन गुजारी है तो ये सारे फ़र्क जो हैं ये हमारे पास कम आएंगे, ठीक है, लेस डिफरेंस आएगा इनका ओरिजिनल डेटा पॉइंट का प्रेडिक्शन से। अगर आप इसी की बजाय स्ट्रेट लाइन की बजाय इनमें से एक स्क्वीगल गुजार देते, यानी कि आप ऐसे लाइन गुजारें कि सभी डेटा पॉइंट्स के अंदर से वो लाइन गुजरे, ये जब आपने काम किया तो आपके पास जो Machine Learning का मॉडल आया ये वाला, ठीक है, इसकी बेस पे अगर अब आप गौर करें, ये जो रेड लाइन स्क्विगल लाइन मैंने ड्रॉ की है, अगर इसकी बेस पे गौर करें तो अगर कोई बंदा इतना प्रोटीन शेक पीता है तो ये इसकी स्पीड शो करेगा यहाँ पे, दिस वन, ठीक है। लेकिन अगर कोई बंदा थोड़ा सा ज़्यादा पीता है तो उसकी स्पीड में बूस्ट आ रहा है। सो ये हमारे पास एक एररनेस होती है जिसकी वजह से हम कह सकते हैं कि training data के यानी कि ग्रीन पॉइंट के ऊपर तो ये सारे का सारा डेटा जो है ये लेस एरर्स लेके आ रहा है। से फॉर एग्जांपल जहाँ पे ग्रीन पॉइंट है, प्रिडिक्टेड भी यही है हमारा और ओरिजिनल भी यही है, तो एरर इसकी ज़ीरो होगी, तो हमारे पास इसकी एरर ज़ीरो होगी ग्रीन की, इसकी भी ज़ीरो, इसकी भी ज़ीरो, इसकी भी ज़ीरो, इसकी भी ज़ीरो, क्योंकि मॉडल ही इतना ज़्यादा फिट बैठा है कि training data पे कोई मसला नहीं बन रहा। सो अगर हम देखें तो यहाँ पे training data के अंदर जो हमारे पास एरर्स हैं या रेजिड्यूल्स हैं वो तो आगे ज़ीरो, लेकिन on the other side as compare to this line, ये जो लाइन है आपके पास स्क्विगल लाइन के एरर्स और भी ज़्यादा आ रहे हैं for testing data. से फॉर एग्जांपल आपका testing data ये वाला है तो इसने यहाँ पे ये वाला पॉइंट आपको दे दिया, लेकिन जैसे थोड़ा सा आप बढ़ेंगे तो आपके पास ये पॉइंट आ जाएगा। और अगर हमें पता हो कि ओरिजिनल testing data यहाँ पे आ रहा है, यानी कि इस जगह पे आ रहा है, so now you can have an idea कि बजाय इसके कि आप ये वाला फ़र्क देखते, यानी कि इतना फ़र्क देखते, आप क्या देख रहे हैं, आप स्क्विगल की वजह से आप ये वाली लाइन की वजह से आपका फ़र्क जो है वो उन दोनों पॉइंट से ज़्यादा हो गया। इसको समझाने के लिए मैं आपको ये एक लाइन बना के दिखाता हूँ। अब आप देखिएगा कि ये हमारी है जनाब जनरलाइज स्ट्रेट लाइन, लेकिन जैसे ही हम कोई स्क्विगल ड्रॉ करते हैं तो वो इस तरीके से फिट होता है, ठीक है। अब हमने देखना है कि जो जनरलाइज लाइन है, जो स्ट्रेट लाइन है, वो ज़्यादा बेटर होती है कि स्क्विगल। ऑब्वियसली पहले बात तो आपको बता दी जाए कि जनरलाइज लाइन बेहतर होती है। क्यों? क्योंकि जब आप फॉर एग्जांपल ये ग्रीन लाइन आपके पास है, ये हमारे पास कोई प्रेडिक्शन के लिए डेटा पॉइंट्स हैं, one of them is this one यहाँ पे आ गया, and the second one is this one. ये दो पॉइंट्स हैं। अब इन दोनों पॉइंट्स को प्रेडिक्ट करके देखते हैं, ये हमें नॉन पॉइंट्स हैं कि एक यहाँ पे आता है, एक यहाँ पे आता है, ये नॉन पॉइंट्स हैं। अब हमने इनको प्रेडिक्ट करके देखना है बेस्ड ऑन वन मॉडल और the other. अगर ग्रीन की बेस पे प्रेडिक्ट करें ना, तो आपके पास यहाँ पे अगर आप प्रोटीन शेक इतना पीते हैं ना, तो ग्रीन इतने प्रोटीन शेक की बेस पे आपको स्पीड ये वाली दिखा रहा है, ठीक है। लेकिन जो ओरिजिनल स्पीड है वो ये रेड पॉइंट की बेस पे हमारे पास ऑलरेडी पता है कि यहाँ पे है। सो ग्रीन ने इतनी ज़्यादा स्पीड दिखाई based on the protein shake, तो डिफरेंस अगर देखा जाए तो ओरिजिनल का प्रिडिक्टेड से इतना है। ऑन the other side अगर आप वाइट को कंसिडर करें तो वाइट जो हमारे पास लाइन है, अगर हम इसके ऊपर ड्रॉ करें तो ये हमें बताता है कि जी यहाँ पे आपका पॉइंट आ रहा है। सो वाइट का डिफरेंस जो है वो इतना सा है, यानी कि एरर के chances for testing data. These red points are testing data. Same case यहाँ पे है, अगर हम यहाँ पे रेड पॉइंट को देखें, ओरिजिनल वैल्यू हमारे पास ये वाली है और ये वाली है, ठीक है। अगर हम ये रेड पॉइंट को देखें तो मैं इसको थोड़ा सा एक्सटेंड कर लेता हूँ, यहाँ पे लगा लेता हूँ, तो ये हमारे पास ऑलरेडी नॉन डेटा है ये वाला, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक। लेकिन जैसे हम इसको प्रेडिक्ट करते हैं सेम एक्स वाले पॉइंट को ग्रीन की बेस पे, तो अगेन हमें ये पॉइंट यहाँ पे मिलेगा, which is showing us this much error, ठीक है, यानी कि ओरिजिनल से इतना दूर है प्रेडिक्टेड जो रेजिड्यूल है। ऑन the other side अगर वाई को देखें तो ये थोड़ी सी एरर दे रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि ये जो ग्रीन लाइन है ना, this is good for training data. पहली चीज़ तो ये बात याद रखें कि training data के लिए बहुत बेस्ट है, training data को प्रिडिक्ट करने के लिए this is very good, the green line. लेकिन जैसे आप इसको testing data पे लगाते हैं तो वो ये काम ख़राब कर देती है, आपको कितनी ज़्यादा एरर देती है। हमारा मकसद हमेशा ये होता है कि training data ने सिर्फ मॉडल ट्रेन करना है, training data सिर्फ मॉडल को ट्रेन करेगा, not more than that. लेकिन जो testing data होता है वो कितना एक्यूरेटली प्रिडिक्ट होता है बेस्ड ऑन द मॉडल, वो हमारा मेन एम होता है, ठीक है। समझ आई बात की? अब आपको पता है कि आपके पास training data भी है और testing data भी है। तो ट्रेनिंग और testing data के बाद जब हम इवैल्यूएशन मैट्रिक्स लेके आते हैं, उनका मकसद भी यही होता है। से फॉर एग्जांपल ये मेरे पास एक्स है और ये मेरे पास है जी वाई, ठीक है। इसको मैं बोल देता हूँ एक्स और ये हो गया मेरे पास वाई। अब आपको पता है कि हम 20% इसका डेटा जो है वो टेस्टिंग के लिए रख रहे हैं, ठीक है, ये वाला, ठीक है। अब हमने क्या किया, ये पूरा डेटा जो रेड वाला है ये एक्स है यानी कि हमारा फीचर है, और जो वाई है हमारे पास लेबल है। तो ये डेटा कौन सा हुआ, ये डेटा है लेबल्ड डेटा, लेबल डेटा हुआ। अब लेबल डेटा के ऊपर एक्स और वाई हमारे पास मौजूद है। हम क्या करते हैं, हम एक्स और वाई के अंदर जो दो हमने ये पार्ट्स बनाए हैं, पहले पार्ट को बोलते हैं training data, दूसरे को testing data. Training data जो हमने train test split करते हैं, दूसरा है हमारा testing data. अब बात सुनिएगा गौर से, training data पे हम मॉडल को ट्रेन करते हैं। ये एक जो मैं फ्लो बना रहा हूँ ना, इसको दिमाग में रखिएगा, ये आपको बहुत हेल्पफुल होगा। training data पे हम मॉडल को ट्रेन करते हैं। We train the model on training data, we train the model on training data, ठीक है। लेकिन जो testing data होता है, we actually evaluate the model या test the model, evaluate, evaluate the model here. हम यहाँ पे मॉडल को एवेलुएट करते हैं। अब आपको पता है कि जब हम training data और testing data की बात कर रहे होते हैं तो हम मॉडल को यहाँ पे एवेलुएट करते हैं और यहाँ पे ट्रेन करते हैं। इसका मतलब जब भी आप एक्स ट्रेन और वाई ट्रेन देखेंगे, यानी कि ये वाला जो डेटा है यहाँ पे, इसको हम बोलते हैं एक्स ट्रेन और इसको बोलते हैं वाई ट्रेन। ऐसे ही है, आपको पता है ना, हमने अभी इस पे काम किया है, वाई ट्रेन। तो ये वाला जो डेटा होता है इसको हम बोलते हैं एक्स टेस्ट और ये वाला वाई टेस्ट। अब आप बात समझिए कि ये चार हमें किस तरीके से काम करते हैं। जब हमने मॉडल को कॉल करना होता है ना scikit-learn के अंदर ख़ास तौर पे, हम मॉडल को बुलाते हैं, से फॉर एग्जांपल मॉडल का नाम है लीनियर रिग्रेसर, रिग्रेशन लिख लेते हैं, से फॉर एग्जांपल, बल्कि रिग्रेसर होगा, मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ। ये हमारा मॉडल हमने कॉल कर लिया। जब हम फिट करते हैं तो इन दोनों पे करते हैं, एक्स ट्रेन और वाई ट्रेन के ऊपर। मॉडल डॉट फिट की हम कमांड लगाते हैं और ये हम करते हैं X train comma Y train के ऊपर। ठीक हो गया, इससे हमारा मॉडल जनाब ट्रेन हो जाता है। अब अगला काम ट्रेनिंग के बाद ये है कि हम एक्स टेस्ट के ऊपर, यानी कि ये जो वैल्यूज़ हैं लगाएं मॉडल को, मॉडल को इसके ऊपर लगाएं और मॉडल क्या करे, वाई को प्रेडिक्ट कर दे। यानी कि ये एक्स जो है इसके ऊपर मॉडल लगाने से हमारे पास यहाँ पे एक और वाई का डेटा आ जाए विच इज़ प्रिडिक्टेड डेटा। इसको बोलते हैं वाई अंडरस्कोर प्रिडिक्ट, ज़्यादातर हम लिखते हैं इसको वाई प्रिडिक्ट। ठीक है, अब हमारा जो काम है वाई प्रिडिक्ट जो हमने प्रिडिक्ट किया, एक्स टेस्ट की जितनी भी वैल्यूज़ थी, जो ट्रेंड मॉडल है इसने एक्स टेस्ट की सारी की सारी वैल्यू को प्रिडिक्ट किया और वाई हमें दे दी। ठीक है, अब हमारे पास वाई टेस्ट भी मौजूद है और वाई प्रिडिक्ट भी मौजूद है। वाई टेस्ट क्या है? ये है ओरिजिनल वैल्यूज़ जो हमारे पास हमने डेटा में सेपरेट की थी, लेकिन ये machine learning data, डेटा जो Machine Learning का मॉडल है उससे हमने छुपाई हुई थी, यानी कि उसको नहीं पता था कि हम ये वाली जो हैं वैल्यूज़ इनको हम कंसिडर कर रहे हैं। सो हम क्या करते हैं बेसिकली, जब हम मॉडल फिट हो गया, मॉडल ट्रेन हो गया, then we do model dot predict. ठीक है, किस पे करते हैं, एक्स अंडरस्कोर टेस्ट के ऊपर इसको प्रिडिक्ट करते हैं, सॉरी ये कैपिटल एक्स है, और इसको हम नाम दे देते हैं वाई अंडरस्कोर प्रिडिक्ट, यानी कि वाई प्रिडिक्ट का डेटा। अब हमारे पास वाई ओरिजिनल भी मौजूद है और वाई प्रिडिक्टेड भी। अगर मैं यहाँ पे ड्रॉ करूँ वाई ओरिजिनल और वर्सेस हम करते हैं वाई प्रिडिक्टेड, ये हमारे पास प्रिडिक्टेड है। इसको बल्कि मैं कलर भी और दे देता हूँ ताकि आपको आसानी रहे। तो ये हमारे पास वाई प्रिडिक्टेड है। तो अगर मैं यहाँ पे लिखूँ, इन दोनों का by the way size same होना चाहिए, तो मैं यहाँ से, ठीक है, हमने क्या किया, ये वाला y अंडरस्कोर छोटा y अंडरस्कोर प्रिडिक्ट ये वाला लिया, और यहाँ पे हमारे पास y अंडरस्कोर जो हमारा टेस्ट था। तो अब आपको समझ आई, ये जो टेस्ट है ना y अंडरस्कोर, ये ओरिजिनल डेटा है, नॉन डेटा, नॉन डेटा जो आपके पास ओरिजिनली पड़ा हुआ है। आपने क्या करना है, y प्रेडिक्ट जो आपके पास प्रिडिक्टेड डेटा है, इन दोनों को कंपेयर करना है। ठीक है, मिसाल के तौर पे मेरे पास 10 सवाल हैं, दस सवालों में पहले का जवाब था दो, दूसरे का था तीन, तीसरे का था चार नंबर जवाब, चौथे का था पाँच, ठीक है। इसी तरीके से दस सवाल पूरे के पूरे उनके आंसर मेरे पास ओरिजिनली मौजूद हैं। तो हमने क्वेश्चन पेपर दिया था मॉडल को which was x test, हमने टेस्ट पेपर दिया मॉडल को और मॉडल ने क्या किया, हमें अपने जवाबात दिए ये वाले, और ये जवाबात कुछ इस तरीके से अगर आ जाएं दो, तीन, चार और पाँच, जो हमारे पास ओरिजिनली थे अगर वैसे ही आ जाएं तो हम मॉडल को कहते हैं कि ये हंड्रेड परसेंट अच्छा परफॉर्म कर रहा है, ठीक है, क्योंकि हमारे पास नॉन वैल्यू थी उसकी बेस पे हमने चेक कर लिया। लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम्स ऐसा नहीं होता, आपके पास थोड़ी सी वेरिएशन आती है। ये 2.5 कह देगा, 3.5 कह देगा, 4 को 4.5 कह देगा, 5 को 5.1 कह देगा, समथिंग लाइक that. तो जब आपके पास इस तरीके से प्रेडिक्शन होगी so you can have a look कि आपके पास डेटा जो है वो सही तरीके से प्रेडिक्ट नहीं हो रहा, ठीक है। सो यहाँ पे आप इस वजह से एवेल्युएशन मैट्रिक्स लगाते हैं। अगर ये वाली चीज़ हमारे पास रिग्रेशन की प्रॉब्लम में हो जहाँ पे नंबर से हम डील कर रहे हैं, तो हमारे एवेल्युएशन मैट्रिक्स कौन से होंगे, मैंने कल भी बताए थे, mean squared error, root mean squared error, ठीक है, मीन एब्सोल्यूट एरर है, और इसके अलावा हमारे पास आर स्क्वायर है, और भी हमारे पास A O C, R O C curves वगैरह भी हैं जो मैं अभी नहीं डिस्कस करने वाला, मैं आपको सिर्फ बता रहा हूँ। और इसी तरीके से अगर हमारे पास वाई टेस्ट ओरिजिनल जो है ये लेबल्स हों, किसी भी किस्म के लेबल्स, से for example yes no yes no इस तरीके से, और ये भी लेबल्स को प्रेडिक्ट करे, सो हम उनको कंपेयर करने के लिए क्या लिखते हैं फॉर क्लासिफिकेशन की प्रॉब्लम के लिए, we compare the labels, और वहाँ पे हम डिस्कस करते हैं लेबल्स को, और उनके जो मैट्रिक्स हैं वो मैंने कल भी आपको बताए थे, accuracy score, accuracy score, precision score, recall score, precision score, recall score, फिर आपके पास आता है एफ वन स्कोर, इसके बाद आपके पास आता है कंफ्यूजन मैट्रिक्स, और यही नहीं, इन इन तीन स्कोर्स को मिला के आपके पास एक और आता है जिसको हम बोलते हैं क्लासिफिकेशन रिपोर्ट, scikit-learn के अंदर होती है क्लासिफिकेशन रिपोर्ट, ठीक है। ये कुछ मैट्रिक्स हैं रिग्रेशन के और कुछ हैं क्लासिफिकेशन के। आप जितनी देर Machine Learning और एआई पे काम करते रहेंगे ना, ये इंपॉर्टेंट मैट्रिक्स आपके सामने बारहा आते रहेंगे। इनके नाम डिफरेंट चेंज हो सकते हैं थोड़ी सी एडिशन और डिलीशन से, लेकिन मेनली यही मैट्रिक्स रहते हैं।
तो जब भी आपने machine learning, deep learning, artificial intelligence पे काम करना है, keep these matrices, metrics, sorry, metrics in your mind. Metric होता है एक पैमाना, M E T R I C, पैमाना, जिसके ऊपर आप चीज़ों का लेवल चेक करते हैं कि कितना अच्छा परफॉर्म किया, कितना गलत परफॉर्म किया, ठीक है। सो अब आपका काम ये होगा, आपने ईच एंड एवरी मैट्रिक्स की डिटेल समझनी है। This is your assignment कि एक्यूरेसी स्कोर क्या है, प्रिसीजन स्कोर क्या है, रिकॉल स्कोर क्या है, एफ वन स्कोर क्या है, कन्फ्यूजन मैट्रिक्स क्या है, क्लासिफिकेशन रिपोर्ट क्या है, और ये चार जो mean squared error, root mean squared error, mean absolute error and R square. ये जितने भी मैट्रिक्स हैं आपने इनको इस तरीके से याद करना है कि अगर आउट ऑफ द ब्लू भी आपसे कोई पूछता है कि क्लासिफिकेशन रिपोर्ट के मैट्रिक्स बताओ तो आपको याद होने चाहिए। रट्टा नहीं, कन्फ्यूजन नहीं, आपको मैट्रिक्स का पता होना चाहिए कि कौन-कौन से मैट्रिक्स हैं। रीज़न बिहाइंड that, क्योंकि ये बारहा यूज़ होने हैं और ये आपकी Machine Learning की एक्यूरेसी, Machine Learning मॉडल को चेक करना और जो Machine Learning मॉडल की डिप्लॉयमेंट होती है, इन सारी चीज़ों पे डिपेंड करती है, ठीक है। जैसे आपके पास चैट जीपीटी का 3.5 मॉडल है और एक है 4.0, तो आपको पता है कि जब मॉडल 4.0 आया था उन्होंने बोला था कि this is more accurate than 3.5, this can give you more accurate results, more precise results, और इसको पीछे हिस्ट्री को रीड करने का पता है, and there were many many other, uh, things inside. और इसी तरीके से अब जेमिनाई आया, जेमिनाई जो गूगल का मॉडल है, you can have a look in inside that one as well. उन्होंने एक्यूरेसी इंप्रूव की है, स्पैन बढ़ाया है, उसकी रीज़न क्या है, उन्होंने पीछे से जो एल्गोरिथम है वो चेंज किया है और एल्गोरिथम के साथ साथ इनका मॉडल भी है वो चेंज हुआ है। अब अगर मॉडल और एल्गोरिथम को देखा जाए तो मैंने आपको पहले बताया था कि एल्गोरिथम एक सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस होता है, मॉडल क्या होता है जो उन सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस की बेस पे पैटर्न्स को ड्रॉ करता है फ्रॉम डेटा। तो हमने जब अपना Machine Learning मॉडल बनाना है दैट शुड बी यूनिक और हम उसको डिप्लॉय कर सकेंगे at the end. This thing जो मैंने अभी आपको बताई है ये आपके लिए क्यों ज़रूरी है? रीज़न ये है कि हमने, अ, एक रिग्रेशन की प्रॉब्लम पढ़ी है, एक क्लासिफिकेशन की पढ़ी है, आपको मैट्रिक्स और train test split का पता होना ज़रूरी है, ठीक है। इस वजह से ये मैंने सारा कुछ बताया। और यहीं पे अगर आप डेटा को ऊपर वाला 80% ट्रेनिंग के लिए रख लेते हैं, नीचे वाला 20% ऐसे रख लेते हैं, तो ये सिंपल मेथड है train test split का। लेकिन अक्सर औकात आप फोल्ड बनाते हैं मेथड के, which we are going to see in upcoming lectures के के फोल्ड क्रॉस वैलिडेशन क्या होती है, क्रॉस वैलिडेशन क्या होती है, and then there mirror, there are many things as well. यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा होपफुली। अब हम नेक्स्ट टॉपिक की तरफ मूव करते हैं।